नमस्कार प्रशिक्षुओं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जो बच्चे ये कह रहे हैं कि सर मैं जब डाल रहा हूँ, अप्लाई कर रहा हूँ बीपीएससी के सेकंड फेज के लिए, तो उसमें जो सर सर्टिफिकेट नंबर मांग रहा है सर कहाँ से मिलेंगे सी टेट के, तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा। इसमें मैं आपको यह पूरी रूप से जानकारी देने वाला हूँ। बच्चों यह अहम जानकारी होगा। बच्चों गलत फॉर्म फिल करोगे तो दोबारा करेक्शन नहीं कर पाओगे, इस बात को बार बार अपने दिमाग में रख लीजिए, ठीक है। मैंने भी एक प्रशिक्षु का रिकॉर्ड लिया हुआ है जो कि सीटेट पेपर दोनों क्वालिफाई हैं यहाँ और अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। वैसे नंबर भी यहाँ पे छुपाया गया है इनका। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यह देख लीजिए भाई क्वालिफाई है, क्वालिफाई है तभी जाके सर्टिफिकेट होगा। तो पहले तो यह ध्यान में रखेंगे आप। देखिए यहाँ पर एक आप देख पा रहे होंगे, एक तो यह देख पा रहे होंगे, एक ऐसा देख, मतलब जब आप डिजी लॉकर खोलेंगे वहाँ पे लॉगिन होंगे, अपने आधार कार्ड जो भी इसेंशियल रिक्वायरमेंट वहाँ पे है मांग रही हो, आप उसको अप्लाई करके जब ओपन होंगे तो आपको दो सर्टिफिकेट, मतलब दो पेज इस तरह से ओपन होगा, जिस पे एक पे लिखा रहेगा एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट। अब आपको मैं यह बताने वाला हूँ सर्टिफिकेट कहाँ से मिलने वाला है, ध्यान से देंगे बच्चों, देखेंगे आप। और एक पे देखिए कुछ नहीं लिखा हुआ है, यह दोनों डिजी लॉकर से हमने एक तरह से वेरीफाई किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है, यानी कि एक में सीरियल नंबर यहाँ पे ऊपर आपको दिख रहा है और रोल नंबर दिख रहा है बच्चों, ठीक है ना। और दूसरी तरफ एक में दिख रहा है आपको, एक में केवल और केवल रोल नंबर दिख रहा है। तो बच्चे इस वाले को खोलकर जो एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट लिखा हुआ है इसको खोलकर बच्चे जो है डर रहे हैं कि सर यहाँ पे रोल नंबर के सिवा कुछ दिख ही नहीं रहा है, मैं कहाँ से सर्टिफिकेट नंबर डालूँ। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ बच्चों, इस वाले को नहीं आप ओपन करेंगे, इसमें दूसरे वाले पे चले जाएंगे, जो दूसरा वाला है। बच्चों गलत मत भरिएगा फॉर्म, क्योंकि अपलोड भी आपको यही करना है, ठीक है ना। सर्टिफिकेट अपलोड करना है और जो सर्टिफिकेट नंबर है आपको यहाँ से लेना है। देखिए सीरियल नंबर आपको यह वाला लेना है, यह ध्यान दीजिएगा मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ बच्चों। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सीरियल नंबर, देखिए यहाँ पर सीरियल नंबर लिखा हुआ है। इस वाले पूरे नंबर को अच्छे से दो तीन बार रिवाइज कर कर अच्छे से डालिएगा। और दूसरा वाला सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, याद रखना बच्चों, यह वाला अपलोड करना है, यह अपलोड करना है, क्योंकि दोबारा करेक्शन नहीं होगा। आपको मैं बार बार कह रहा हूँ बच्चों, एक बार अच्छे से आपको बहुत अच्छे से उसमें ध्यान से फॉर्म को फिलअप करना है। तो यह वाला अपलोड करना है आपको सर्टिफिकेट, और जो सीरियल नंबर है उसको वहाँ पे डालना है आपको जहाँ पे रिक्वायरमेंट है सर्टिफिकेट नंबर का। ये चीज़ ध्यान में रखना बच्चों। अगर और भी कोई परेशानी हो फॉर्म भरने से पहले आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, लेकिन गलत फॉर्म भरेंगे तो बाद में पछताएंगे बच्चों। धन्यवाद।